आज मेरे पास चार आईलाइनर हैक्स है जो आपके मेकप को ट्रांस्पॉर्म कर देगा फ्रम नाइट मैस टू ब्यूटिफुल डेड्रीम्स मेरा किचिन के सामानों के साथ एक मिक्स रिलेशन्शिप है रुको, आक्चिली मेरा उनसे कोई नाता नहीं है लेकिन मैं वहाँ स्किन केर और मेकप हैक्स के लिए अकसर जाती हूँ आज मुझे एक मज़ेदार विंग्ड आईलाइनर स्टेंसिल मिला है एक चम्मच शुरू करे चम्मच के फ्लाट एंड से विंग के सीधी लाइन बनाने के लिए इसके बाद चम्मच का टॉप कर्व एंड ले और उसके इस्तिमाल से विंग को जोडने वाली लाइन बनाए ये मेथोड बिगिनर्स को छोटा विंग बनाने में मदद करता है टेप आईलाइनर कोई revolutionary आईडिया नहीं है लेकिन मानो या ना मानो ये असल में काम करता है यहाँ ट्रिक स्कॉच टेप को इस्तिमाल करने का है और चिपचिपा पन कम करने के लिए इसे हातों पर इस तरह इस्तिमाल करें ये करने से प्रोसेस के दौरान आपकी delicate eyelids को नुकसान नहीं पहुचेगा एक छोटा wing बनाएं टेप को stencil की तरह इस्तिमाल करते हुए अपने eyeliner से फिल करें टेप को कैफुली निकाले और जहां भी लगे eyeliner से साफ करें razor sharp wing हर किसी की पसंद नहीं होती अगर आपको soft और blurry shape ज्यादा अच्छे लगते हैं तो ये technique आपके लिए बहतर रहेगी मैं शुरू करती हूँ rough wing के आकार से एक blendable pencil के इस्तिमाल से उसके बाद मैं blurring tool यूज करती हूँ जो pencil के साथ आता है edges को soft और smoke out look देने के लिए अपने wing की shape से समझोता कि ये बगेर आप इसे blur करने के लिए sponge eyeshadow applicator भी इस्तिमाल कर सकते हैं इसके बाद अंजाने में होने वाली smudge से बचने के लिए eyeshadow की मदद लेती हूँ ये बेहत सुन्दर लुक आपकी eyelids को लंबा और आकरशक बनाने में मदद करेगा उन Instagram beauties की तरह जिने हम अकसर देखते हैं कुछ मामलों में सावधानी बरतना गलती सुधारने से ज्यादा बहतर होता है लेकिन गलती हो जाए तो फिर eyeliner को एकदम perfection के साथ साफ करना एक रास्ता हो सकता है इस hack के लिए आपको आपके eyeliner, एक Q-tip और कुछ oil-free makeup remover की जरूरत होगी अपने eyeliner को सामान्य तोर पर लगाए यहाँ पर हम smudge को भूल जाते हैं और अपने saviour Q-tip को लेंगे आप शायद ज्यादा product निकार लेंगे अगर Q-tip बहुत गीली हो जाए तो अब wing पर जाए और अपने हिसाब से perfect बनाए आपका साफ सुधरा wing तयार है इन eyeliner hacks ने मेरा बहुत टाइम बचाया है और makeup का डर कम किया है उम्मीद करती हूँ आपके लिए भी उतना ही फाइदेमन हो मुझे जरूर बताए आप कौन सा तरीका आजमाना चाहेंगे and until next time stay tuned and stay glamorous